Welcome back everyone, welcome to civil services study practice set number 140 है UPPSC के लिए। और इस टेस्ट सीरीज़ की प्लेलिस्ट बना रखी है हमने, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर 140 तक पहुँच सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है। UPPSC के फॉर्म भरे जा रहे हैं, जिनको भी आवेदन करना है 2022 में आप भर सकते हो। और इस टेस्ट सीरीज़ की पेड सीरीज़ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप ठीक है फुल टेस्ट को परचेज़ कर सकते हो। तो पहला प्रश्न है, इस टेस्ट में हम प्रैक्टिस करने वाले हैं जनरल साइंस के प्रश्नों पर। ठीक है, अठारह से बीस प्रश्न पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, अगर चालू नाभिकीय रिएक्टर में कंट्रोल छड़ों का उपयोग नहीं किया जाए तो क्या होगा? क्या होगा? जो नियंत्रक छड़ें होती हैं, मंदक छड़ें होती हैं, ठीक है, कौन सी छड़ें होती हैं वो वो भी पूछा एग्जाम में। तो क्या होगा? चेन प्रक्रिया सीमा से बाहर चली जाएगी। तो यदि नाभिकीय रिएक्टरों में नियंत्रक छड़ों का उपयोग नहीं किया जाएगा तो नाभिकीय प्रक्रिया जारी रहेगी और उससे उत्पन्न ऊर्जा जो है, ऊर्जा की विपुल मात्रा विध्वंस का कारण बन सकती है। और नाभिकीय रिएक्टर में जो कैडमियम की छड़ें होती हैं वो नियंत्रक छड़ों के रूप में काम करती हैं। ठीक है, कैडमियम की छड़ें। भारत का पहला परमाणु संयंत्र निम्नलिखित में से कौन सा है? तारापुर है महाराष्ट्र का। तो भारत का प्रथम परमाणु संयंत्र महाराष्ट्र का तारापुर में जो है स्थापित किया गया। तारापुर परमाणु बिजली स्टेशन का निर्माण अमेरिका के जनरल इलेक्ट्रिक द्वारा किया गया था और तारापुर संयंत्र द्वारा देश में सबसे कम लागत की गैर हाइड्रो बिजली सप्लाई की जाती है। नंबर थ्री पर आ जाइए। पोखरण नाभिकीय परीक्षण जो 1974 में हुआ था उसका आधिकारिक कोड निम्नलिखित में से क्या था? स्माइलिंग बुद्धा था। तो भारतीय परमाणु आयोग ने राजस्थान के पोखरण में अपना पहला भूमिगत नाभिकीय परीक्षण 18 मई 1976 में किया था। ठीक है, उस पर मूवी भी बनी है, मुख्य भूमिका में जॉन इब्राहिम है। और इस परमाणु परीक्षण को स्माइलिंग बुद्धा कोड का नाम दिया गया था। नंबर फोर पर आ जाइए। एक मकान में दो बल्ब लगे हैं, उनमें से एक दूसरे से अधिक प्रकाश देता है। आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। देखिए, प्रकाश की दीप्ति रेजिस्टेंस पर निर्भर नहीं करती। दोनों बल्बों में रेजिस्टेंस जो है वो समान है। अधिक बल्ब वाले बल अधिक प्रकाश वाले बल्ब में रेजिस्टेंस अधिक है और कम प्रकाश वाले बल्ब में रेजिस्टेंस अधिक है। कौन सा सही है? कम प्रकाश वाले बल्ब में रेजिस्टेंस अधिक है, डी सही है। तो देखिए, अधिक विद्युत ऊर्जा का क्षय करने वाला बल्ब अधिक प्रकाश उत्पन्न करेगा, अधिक प्रतिरोध यानी रेजिस्टेंस वाला बल्ब कम विद्युत ऊर्जा का क्षय करेगा और कम प्रकाश उत्पन्न करेगा। अतः डी सही है।
निम्नलिखित में से कौन सी तरंगें वैक्यूम में संचरण नहीं कर सकती, शून्य में नहीं चल सकती? प्रकाश तरंगें तो बहुत तेज चलती हैं, ठीक है। ध्वनि तरंगें शून्य में नहीं चल सकती, वैक्यूम में नहीं चल सकती या निर्वात में नहीं चल सकती, क्योंकि इनके लिए किसी न किसी माध्यम की आवश्यकता होनी चाहिए। तो ध्वनि तरंगों के संचरण के लिए किसी न किसी मीडियम की आवश्यकता होती है। ध्वनि तरंगें निर्वात या शून्य में गति नहीं कर सकती। यही कारण है कि चंद्रमा पर ध्वनि तरंगों का संचरण नहीं होता और वहाँ दो व्यक्ति एक दूसरे की बातें नहीं सुन सकते। यदि हवा का तापमान बढ़ता है तो उसकी जलवाष्प ग्रहण करने की क्षमता बढ़ेगी या घटेगी? बढ़ जाएगी। तो वायुमंडलीय आर्द्रता एवं तापमान में प्रत्यक्ष संबंध होता है। वायु में किसी निश्चित समय पर जलवाष्प धारण करने की शक्ति उसके तापमान पर निर्भर करती है। हवा जितनी ही गर्म होगी उसमें नमी यानी आर्द्रता धारण करने की शक्ति उतनी ही बढ़ेगी। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। तेज हवा वाली रातों में ओस नहीं बनती क्योंकि, क्यों नहीं बनती? वाष्पीकरण की दर तेज होती है इसलिए। तो तेज हवा वाली रातों में ओस नहीं बनती क्योंकि तेज हवा के कारण वाष्पन की दर तेज हो जाती है, इसलिए ओस के कण वाष्पित हो जाते हैं। ठीक है, ओस बनने के लिए परिस्थितियां पूछ लेता है, कभी-कभी UPSC तक में पूछ लेता है। ठीक है, ठंडी लंबी रातें होनी चाहिए, शांत हवा होनी चाहिए, आसमान साफ होना चाहिए। नंबर एट पर आ जाइए। शीशे की छड़ जब भाप में रखी जाती है तो उसकी लंबाई बढ़ जाती है। आपको बताना है कि इसकी चौड़ाई पर क्या प्रभाव पड़ता है। अप्रभावित रहती है, चौड़ाई भी बढ़ जाएगी, घट जाएगी या अव्यवस्थित होती है, बढ़ जाएगी वो भी। तो शीशे की छड़ को भाप में रखे जाने पर इसकी लंबाई के साथ साथ इसकी चौड़ाई में भी वृद्धि होती है। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। संवहन द्वारा ऊष्मा का स्थानांतरण हो सकता है, केवल गैस और द्रव में होता है, ठोस में नहीं। तो संवहन द्वारा ऊष्मा का स्थानांतरण केवल द्रव तथा गैसों में होता है और संवहन की प्रक्रिया में पदार्थ के कण स्वयं स्थानांतरित होते हैं। दसवां प्रश्न है, समान फोकस दूरी वाले कांच के दो लेंस जिसमें एक उत्तल तथा दूसरा अवतल लेंस है, एक दूसरे से सटाकर सटाकर रखे गए हैं और इस युग में व्यवहार होगा। कांच की समतल चादर की भांति, अपसारी लेंस की भांति, अभिसारी लेंस की भांति या दर्पण की भांति। ऑप्शन नंबर सी है इसका, कांच की समतल चादर की भांति। तो समान फोकस दूरी के अभिसारी और अपसारी लेंस को एक साथ सटाकर रखने पर वे कांच की समतल प्लेट की तरह व्यवहार करेंगे, क्योंकि अभिसारी लेंस की फोकस दूरी धनात्मक तथा अपसारी लेंस की फोकस दूरी जो है वो ऋणात्मक होती है, जिससे दोनों लेंसों के युग्म प्रतिपल जो है वो शून्य हो जाता है और यह समतल प्लेट की तरह काम करता है।
क्वेश्चन नंबर इलेवन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा रंग इंद्रधनुष के मध्य में दिखाई देता है? इंद्रधनुष के मध्य में दिखाई देता है हरा रंग। तो इंद्रधनुष में दृश्य रंगों का क्रम इस प्रकार है, लाल, नारंगी, पीला, हरा, नीला, जामुनी। तो दो यहाँ के ले लो, दो यहाँ के ले लो, ठीक है, एक यहाँ का ले लो, एक यहाँ का ले लो, तो हरा बीच में हो गया। ट्रैफिक सिग्नल जो होते हैं उसमें लाल प्रकाश प्रयुक्त होता है क्योंकि आंखों के लिए सुंदर होता है। सबसे पहले तो ऐसे एलिमिनेट किया कीजिए। यह आंखों को ठंडक प्रदान करता है, खराब रोशनी को भी दिखाई देता है। इसकी जो तरंग दैर्ध्य होती है, वेवलेंथ होती है, वो सर्वाधिक होती है। तो लाल रंग का जो वेवलेंथ होता है यानी तरंग दैर्ध्य, वो सबसे अधिक होती है, जबकि बैंगनी रंग की सबसे कम होती है। और प्रकीर्णन तरंग दैर्ध्य के व्युत्क्रमानुपातिक होता है, अतः लाल रंग सबसे कम प्रकीर्णित होता है और यह दूर से सर्वाधिक स्पष्ट दिखाई देता है। अच्छा, कोई वस्तु दिखाई क्यों देती है? कोई वस्तु है ये दिखाई क्यों दे रही है? क्योंकि अपने ऊपर पड़ने वाले प्रकाश को जो है परावर्तित कर रही है, ठीक है। कोई वस्तु काली क्यों दिखाई देती है? क्योंकि वो किसी भी रंग का परावर्तन नहीं करती, ठीक है, सारे रंगों को अवशोषित कर लेती है तो काली दिखाई देती है। क्वेश्चन नंबर तेरह पर आ जाइए। सूर्य के प्रकाश के अदृश्य भाग से प्रकाश संश्लेषण किया जाता है कुछ कुछ बैक्टीरिया के द्वारा। तो गहरे समुद्र में 400 से 8000 फीट की गहराई में पाए जाने वाले जीवाणु यानी बैक्टीरिया, ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया अवरक्त विकिरण के प्रयोग द्वारा फोटोसिंथेसिस यानी प्रकाश संश्लेषण करके ऊर्जा उत्पन्न करते हैं। नंबर 14 पर आ जाइए। सफ़ेद सफ़ेद प्रकाश में उपस्थित निम्नलिखित रंगों में से कौन सा रंग सीसा के प्रिज्म द्वारा सबसे कम विचलित होता है? तो सबसे कम विचलित होता है लाल रंग, सबसे अधिक विचलित होता है बैंगनी रंग। तो निर्वात अथवा वायु में विभिन्न रंगों के प्रकाश का वेग जो है एक समान, किंतु किसी अन्य पदार्थ में भिन्न भिन्न होता है। अतः पदार्थ, अतः किसी पदार्थ का जो अपवर्तनांक है वो विभिन्न रंगों के प्रकाश के लिए भिन्न भिन्न होता है, यानी अलग अलग होता है। कांच या सीसा में बैंगनी रंग के प्रकाश का वेग सबसे कम तथा लाल रंग के प्रकाश का वेग सर्वाधिक होता है और इस कारण कांच के प्रिज्म से गुजरने पर सफ़ेद प्रकाश में उपस्थित विभिन्न रंगों में लाल रंग सबसे कम जबकि बैंगनी रंग सबसे अधिक विचलित होता है। विबग्योर का क्रम याद रखिएगा। नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए। हमें घास का रंग हरा दिखाई देता है, क्यों दिखाई देता है? क्योंकि यह हरे रंग के प्रकाश को हमारी आंखों पर परावर्तित करती है, इसलिए। तो हरी घास की पत्तियों पर पड़ने वाले प्रकाश से पत्तियों में उपस्थित प्रकाश संश्लेषण वर्णक मुख्यतः लाल, बैंगनी, नीला और नारंगी प्रकाश को अवशोषित करते हैं तथा हरे प्रकाश के प्रकाश को, हरे रंग के प्रकाश को जो है परावर्तित करते हैं, इस, करते हैं। इसी कारण पत्तियां जो है वो हरी दिखाई पड़ती हैं।
एक खगोलीय दूरदर्शी है, उस पर जो प्रतिबिंब बनता है वो कैसा बनता है, यानी स्पेस टेलीस्कोप। काल्पनिक छोटा, काल्पनिक बड़ा, वास्तविक छोटा, वास्तविक बड़ा। देखिए खगोलीय दूरदर्शी से जो प्रतिबिंब बनेगा वो बनेगा पहले तो आर्टिफिशियल, मतलब काल्पनिक बनेगा और बड़ा बनेगा, ठीक है, तो काल्पनिक बड़ा भी। तो खगोलीय दूरदर्शी से बना अंतिम प्रतिबिंब काल्पनिक और बड़ा होता है, याद रखिएगा। और आँख की रेटिना पर जो प्रतिबिंब बनता है वो कैसा होता है, वो वास्तविक होता है और इन्वर्टेड होता है, मतलब आप हो किसी की रेटिना पर दिखाई दे रहे हो आपका प्रतिबिंब, तो आप ही दिखाई दोगे उसमें, ठीक है। वास्तविक बनेगा और उल्टा बनेगा, रियल बनेगा, इन्वर्टेड बनेगा और वस्तु से छोटा बनेगा। नंबर सेवनटीन पर आ जाइए। वर्षा की बूंदें गोलाकार होती हैं, क्यों होती हैं? पृष्ठ तनाव के कारण। तो किसी दिए गए आयतन के लिए गोलाकार आकृति के पृष्ठ का क्षेत्रफल अन्य आकृति के पृष्ठ के क्षेत्रफल से कम होता है। पृष्ठ तनाव के गुण के कारण किसी द्रव का स्वतंत्र पृष्ठ न्यूनतम क्षेत्रफल घेरने का प्रयास करता है। वर्षा की बूंदें गोलाकार होती हैं। नंबर एटीन पर आ जाइए। जब किसी साबुन के बुलबुले को अवशोषित किया जाता है तो निम्नलिखित में से क्या घटित होगा? त्रिज्या बढ़ जाएगी, त्रिज्या घट जाएगी, बुलबुले का लोप हो जाएगा, उपरोक्त में से कोई नहीं। बढ़ जाएगी त्रिज्या। तो बुलबुले को अवशोषित किए जाने पर, किए जाने से यह फैलेगा और त्रिज्या बढ़ जाएगी। नंबर नाइनटीन पर आ जाइए। जब किसी झील की तली से उठकर वायु का बुलबुला ऊपरी सतह तक आएगा तो उसका आकार, आकार बढ़ जाएगा। तो जब वायु का बुलबुला झील की तली से उठकर ऊपर की ओर आने लगता है तो तली की अपेक्षा ऊपर की ओर दाब घटने लगता है, जिसके कारण वायु के बुलबुले का आयतन बढ़ जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पर आ जाइए। मिट्टी का तेल यानी केरोसिन ऑयल पानी के ऊपर इसलिए तैरता है क्योंकि उसका घनत्व पानी के घनत्व से अधिक होता है, उसका घनत्व पानी के घनत्व से कम होता है, उसका घनत्व पानी के घनत्व के बराबर होता है, उपरोक्त में से कोई नहीं। क्यों तैरता है? अधिक होगा तो डूब जाएगा ना, गलत है। बराबर कहाँ होता है? कम होता है, तभी तो तैरता है। तो मिट्टी के तेल का घनत्व पानी के घनत्व से कम होता है, इसलिए यह पानी पर तैरता है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा option number B, option number B. जो कूलर्स होते हैं हमारे, ठीक है, उनमें जो पानी रखा रहता है तीन चार दिन में, तो पेट्रोल और मिट्टी का तेल डालने की सलाह दी जाती है उस पर, क्योंकि मच्छर का जो लार्वा होता है वो पानी की सतह पर रहता है। आप मिट्टी का तेल डालोगे या फिर पेट्रोल डालोगे तो क्या होगा, मिट्टी का लार्वा जो है उसका पृष्ठ तनाव कम हो जाएगा जल का, और मिट्टी जो मच्छर का लार्वा है वो डूब के मर जाएगा, इसलिए डाला जाता है। तो बीस प्रश्न थे, इनकी प्रैक्टिस एक बार कर लीजिएगा। धन्यवाद।